ओम शान्ती आज तिनांक साथ अक्टूवर दो हचार बाईस प्राता हमुर्ली बाप दादा मदुबन बाबा बोले मीठे बच्चे बाप तुम्हें ग्यान की कस्तूरी देते हैं तो ऐसे बाप पर तुम्हें कुर्बान जाना है मात पिता को फालो कर पावन बनाने की सेवा क करना है मीठे बच्चे बाप तुम्हें ग्यान की कस्तूरी देते हैं तो ऐसे बाप पर तुम्हें कुर्बान जाना है मात पिता को फालो कर पावन बनाने की सेवा करनी है अर्थात स्वयम भगवान निराकार परमात्मा इस भारत भूमी पर प्रह्मातन का आधार लेकर हम बच्चों को ग्यान और योग के द्वारा सत्युक की राजाई प्रदान करते अर्थात पतित से पावन बनाते तो जैसे हमारा पिता निश्वार्थ सेवा करते हैं उन्हें जगतंपा और प्रजा पिता ब्रह्मा फालो करते और हम बच्चों को बाबा ग्यान सुनाकर आधार मूर्त आत्माय हो, तुम्हें विश्व का परिवर्तन करना है, सब को पतित से पावन बनाने की सेवा करनी है, तो मात पिता को फालो करना है, बाबा आकर हम बच्चों को ग्यान कस्तूरी देते, पतित से पावन बनाते, दुखी से सुखी बनाते, तमों प्रधान से सत तो प्रधान बनाते तो ऐसे बाब पर कितना कुर्बान जाना चाहिए तो बाबा पर अपना तनमन्धं समय संकल्प सब कुछ नियोचावर कर मात पिता को फालो कर जो मात पिता का धंदा है वही धंदा कर ना है प्रश्न किया बाबा ने जो तक्दीर्वान बच्चे हैं उनकी निसानी क्या होगी उत्तर में बाबा समझाते तक्दीर्वान अर्थात बकतावर बच्चे अच्छी रीती पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे वहाँ पक्के निस्चय बुद्धी होंगे कभी भी बाब का हाथ नहीं चोड़ेंगे धंदे आदी में रहते यहाँ कोर्स भी उठाएंगे बहुत खुसी में रहेंगे परन्तु जिनकी तक्दीर में नहीं है वहाँ लाटरी मिलते हुए भी गवा देंगे अर्थात बाबा तक्दीरवान हम बच्चों की तक्दीर जगाते भाग्य विधाता भगवान हमें स्रेष्ट उचे ते उचा भाग्य प्रदान करते इस पढ़ाई और योग के आधार पर तो बाबा कहते जो तक्दीरवान अर्थात पक्तावर बच्चे हैं वे पढ़ेंगे धारन करेंगे परूप में लाकर ओरू को पढ़ाएंगे ऐसे बच्चे पक्के निश्चे बुद्धी वाले होंगे बाबा कहते जिस प्रकार लोकिक में भी साधी के बाद भी पढ़ते हैं ऐसे ही तुम बच्चों को घर ग्रस्त में रहते धंदा धोरी करते यह पढ़ाई करना है एक सेकेंड का कोर्स है एक सेकेंड में कोर्स उठा कर निश्चे बुद्धी बन कर बाबा कहते पढ़ो और पढ़ाओ गीत सुनाया बाबा ने भोले नाथ से निराला कोई और नहीं ओम शांती भोला कहा जाता है उनको जो कुछ भी नहीं जानते अभी बच्चे जानते हैं कि बरोबर हम मनुष्य कितना भोले थे माया कितना भोला बना दीती है यहा भी नहीं जानते कि बाब कौन है बाब कहकर पुकारना और जानना नहीं फिर यहा भी मालूम नहीं हो कि बाब से क्या प्रापरटी मिलती है तो भोला कहेंगे ना भोला कहो बुद्धु कहो एक बात है इस समय सब बे अकल बन पड़े हैं उनको फिर बे अकल का भी घमंड है बच्चे तुम बाब को जानते हो और उनसे सुन रहे हो बाकी आत्मा को देही अभिमानी बनने की मेहनत करनी हैं बाबा खुद बेट सिखलाते हैं कि है आत्मा देही अभिमानी बनो अपने को पारलोकिक बाप के बच्चे निश्चे करो लोकिक बाप को तो जानते हो बाकि तुम इतने भोले हो जो पारलोकिक बाप को नहीं जानते अब तुम बच्चों की बुद्धी में बैठा है कि यह बातें परमात्मा पिता समझाते हैं तुम छोटे बच्चे नहीं हो तुमारे आरगंस तो बड़े हैं बाप समझाते हैं अगर अपने को देह समझेंगे तो बाप को याद नहीं कर सकेंगे अपने को देही अभिमानी समझो बच्चे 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 बाबा कहते हैं किसी आत्मा को वा ब्रह्मा को नहीं कहते यह भी उनका बच्चा है अब तुम जानते हो कि हमारा पेहत का बाप इन में आया है तो बाप को याद करना पड़े चोरासी के चक्र को भी याद करना पड़े यह पेहत का पांच हजार वर्स का नाटक है तुम एक्टर हो अब तुमको ड्रामा के आदी मर्द्य अंत का मालुम पड़ा है तो सारा चक्र बुद्धी में फिरना चाहिए तुम्हारा नाम कितना बाला है स्वदर्सन चक्रदारी फिर भविश्य में तुम चक्रवर्ती राजा बन जाते हो 84 जन्मों की कहानी चक्र में सिद्ध होती है तुम अब बाप के बने हो यह इस्मरती में रखना है जितना अंधो की लाठी बनेंगे उतना बाप समझेंगे यह रहम दिल है कहते हैं रहम करो महर करो तुम जानते हो बाप कौन सी महर करते हैं बाप मिला है तो कितनी घुसी होनी चाहिए अब तुमको पेरो पर ख़़ा रहना है जैसे कहते हैं सेंटर अपने पाऊं पर ख़़ा हो तो तुमको भी अपने पाऊं पर ख़़ा रहना है उचे ते उचा पुरुशार्थ करना है फालो फादर मदर लोकिक में बच्चे बाप को फालो कर पतित बन जाते हैं यह तो पारलोकिक बाप के लिए कहा जाता है उनकी स्रीमत पर चलना है बाबा मम्मा को देखो धंदा क्या है पतित को पावन बनाने का और धर्म पितायें जब आते हैं तो उनके धर्म की आतमाएं उपर से आती हैं वहां कनवर्ड करने की बात नहीं यहां कनवर्ड करना है सूद्र को ब्रह्मन बनाना है इस के लिए तुम को महनत करनी पड़ती है तुम कितना लिटरेचर देते हो वह देखकर भाड़ देते हैं तुम बच्चे हो रूप पसंद जैसे बाप वैसे तुम बच्चे तुमको ग्यान की वर्सा करनी है यह चित्र बड़े अच्छे है त्री मूर्ती का चित्र बड़ा जरूरी है इसमें बाप और वर्सा दोनों आ जाते हैं बाप के बिगर दादे का वर्सा कैसे मिलेगा सिरी क्रेश्न का चित्र सबको अच्छा लगता है बाकी 84 जन्मों की लिखत अच्छी नहीं लगती उन्हों को चित्र अच्छा लगता है तुमको विचित्र अच्छा लगता है क्योंकि तुमको बाप ने कहा है आत्म अभिमानी भाव तुम अपने को विचित्र समझते हो तो याद भी विचित्र परमात्मा को करते हो बाप रचियता है तो जरूर नई दुनिया ही रचेंगे इसमें लक्ष्मी नारेन का राज्य था लक्ष्मी नारेन का चित्र भी बनाया है और लिखा हुआ है सर्वगुन संपन्न सोला कला संपूर्ण संपूर्ण अहिंसक मर्यादा पुरुशुप्तम लक्ष्मी नारेन महाराजा महारानी तो बाबा कहते लक्ष्मी नारेन महाराजा महारानी तो नसा रहता है कि हम बाप को याद कर यहाँ बन रहे हैं तो सदेव बाबा बाबा कहते रहो और भविश्य पत को भी याद करो तो सत्यू में चले जाएंगे जैसे एक मिसाल देते हैं मैं भेंसूँ कहने से भेंस समयने लगा परंतु कहने से कोई बन नहीं जाता है बाकी तुम जानते हो मैं आत्मा नर से नारायन बन रही हूँ अगर बेगर हूँ यह बंडर है वहाँ एक तो राज्य नहीं करेंगे उनकी डिनाइश्टी चलती है उनके बच्चे होंगे बारा सो पचास वर्स सिर्फ लक्ष्मी नारायन थोड़े ही राज्य करेंगे कहते हैं सत्युक की आयू बड़ी है फिर भी प्रजा तो चाहिए तुम्हारी व्रद्धी में बाबा कहते तुम्हारी बुद्धी में ग्यान की पराकाश्टा चाहिए तुम किसके आगे भी चित्र रख कर समझाओ कि भारत स्वर्ग था अब पुरानी दुनिया नर्ख है तो यह पक्का होना चाहिए कि हम स्वर्गवासी थे अब नर्खवासी हैं फिर स्वर्गवासी बन रहे हैं सत्यु में लक्ष्मी नारायन त्रेता में राम सीता का राज्य था तो सब स्वर्गवासी थे इस चक्र में चोरासी का चक्र सिद्ध होता है जाल में फिर कैसे पूजनिये से गिरते हैं और पुजारी बनते हैं यह सिद्ध होता है तुम कहते हो इस समय सभी नास्तिक हैं क्योंकि बाप को नहीं जानते अब तुम जानते हो कि सब कबरिस्तान में पड़े हैं तुम बच्चे गुप्त हो अंग्रेजी में आल राउंड बाबा कहते हैं अंग्रेजी में अंडरग्राउंड कहते हैं वहाँ कोई अंडरग्राउंड नहीं अंडरग्राउंड तुम हो परंतु तुमको कोई जानते न यहां सम्मुख बेटे हो तो मज़ा आता है बेहत का बाप परमधाम से आकर इनमें प्रवेश करपड़ाते हैं चक्र का राज समझाते हैं बाकी सवारी सारा दिन नहीं होती बाप कहते हैं मैं सर्विस करता हूँ बच्चों का नाम निकालने के लिए मैं प्रवेश करता हूँ तो बाप कहते हैं बच्चे स्वदर्सन चक्रदारी भव संकदारी भव तुमको ग्यान का संक बजाना है संक कहो मुर्ली कहो एक ही बात है उन्होंने सिरीकरश्न को मुर्ली दिखाई है सिरीक रश्न तो रत्न जडित मुरली बजाते हैं खेल पाल करने के लिए वहां ग्यान की मुरली नहीं है तुम बच्चों को बुद्धी में रखना है कि जैसे कल्प पहले सत्यू में पार्ट बजाया था वैसे अब बजाएंगे बाकी बाबा से तो वर्सा ले लेवें परन्तु बच्चे घर में जाते हैं तो भूल जाते हैं बाप कहते हैं यहां से पक्के हो जाओ धंदा भल करो परन्तु याद करते रहो एक सेकेंड का कोर्स उठाओ जैसे बहुत साधी करके भी पढ़ते हैं तुम भी धंदे में रहते पड़ो कुमार कुमारियों के लिए तो बहुत सहज है सिर्फ यह बुद्धी में रहे मेरी तो एक सिव बाबा बाबा कहते सिर्फ यह बुद्धी में रहे कि मेरा तो एक सिव बाबा दूसरा न कोई ब्रह्मा के लिए नहीं कहा जाता है कभी नहीं चोड़ना चाहिए जब तक बाप ना कहें कि पढ़कर पढ़ाओ तुम बच्चों को बहुत खुसी होनी चाहिए जैसे गरीब को लोटरी मिलती है तो पागल भी हो जाते हैं परंतु यहां तो बच्चे धंदे में जाकर भूल जाते हैं तो बाबा समझते हैं इतन बड़ी लोटरी धी परंतु पागल हो गए तकदीर में नहीं है तब कहा जाता है बक्तावर देखना हो तो यहां देखो और बुद्धु देखना हो तो भी यहां देखो बाबा तो कहते हैं कल्प के बाद बाबा मिला है बाबा बाबा कहते रहो सबेरे उठकर याद करो ज पर कुर्बान जाते हैं। मीठे मीठे सिकलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चो को नमस्ते हम सब रूहानी बच्चो की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते आज बाबा ने रातरी क्लास 28 मार्च 1968 की रखी जिसमें बाबा ने समझाया है ऐसी प्रेक्टिस करो यहां सभी कुछ देखते हुए पार्ट बजाते हुए बुद्धी बाप की तरफ लगी रहे जानते हैं यह पुरानी दुनिया खत्म हो जानी है इस दुनिया को छोड हमको अपने घर जाना है यहां ख्याल और कोई की बुद्धी में नहीं होगा और कोई भी याद समझते नहीं वहां तो समझते हैं कि यहां दुनिया अभी बहुत चलनी है तुम बच्चे जानते हो हम अभी अपनी नई दुनिया में जा रहे हैं राजियोग सीख रहे हैं, थोड़े ही समय में हम सत्यूगी नई दुनिया में अथ्वा अमरपुरी में जाएंगे, अभी तुम बदल रहे हो, आसूरी मनुष्य से बदल देवी ये मनुष्य बन रहे हो, बाप मनुष्य से देवताव न रहे हैं, देवताओं में देवी गुण होते हैं, वहाँ भी है मनुष्य, परंतु उन में देवी गुण नहीं है, यहां के मनुष्यों में है आसूरी गुण, तुम जानते हो यहां आसूरी रावन राज्य, फिर न रहेगा, अभी हम देवी ये गुण धारन कर रहे हैं, अपने जन्म जन्मांतर के पाप भी योगबल से भस्म कर रहे हैं कहते हैं या नहीं वह तो हर एक अपनी गती को जानते हैं हर एक को अपने को दुर गती से सद गती में लाना है अर्थात सत्यूग में जाने के लिए पुरुशार्थ करना है पुरुशार्त में हैं विश्व की बातसाई एक ही राज्य होता है लक्षमी नारायन विश्व के महाराजन है न दुनिया को इन बातों का पता नहीं है वन वन से इन्हों की राजाई सुरू होती है तुम जानते हो हम यह बन रहे हैं बाप अपने से भी बच्चों को उच ले जाते हैं इसलिए बाबा नमस्ते करते हैं ग्यान सूर्य ग्यान चंद्रमा ग्यान लक्की सितारे तुम लक्की हो, समझते हो बाबा पिलकुल ठीक अर्थ सहीत नमस्ते करते हैं, बाप आकर बहुत सुख घनेरे देते हैं, यह ग्यान भी बड़ा वंडरफुल है, तुम्हारी राजाई भी वंडरफुल है, तुम्हारी आत्मा भी वंडरफुल है, रचियता और रचना के आदी मध्य अंत का सारा नौलेज तुम्हारी बुद्धी में है तुमको आप समान बनाने के लिए कितनी महनत करनी पड़ती है हे कल्प पहले वाली हर एक बाबा कहते है कल्प पहले वाली हर एक की तकदीर फिर भी बाबा फिर भी बाप पुरुशार्थ कराते रहते हैं यहर नहीं बता सकते की आठ रत्म कोन बनेंगे बताने का पार्ट ही नहीं है आगे चल तुम अपने पार्ट को भी जान जाएंगे जो जैसा पुरुशार्थ करेगा ऐसा भाग्य बनाएगा बाप है रास्ता बताने वाला, जितना जो उस पर चलेंगे इनको तो सुक्ष्म वतन में देखते ही हो, बाबा कहते इनको तो सुक्ष्म वतन में देखते हो है, देखते ही है, प्रजा पिता ब्रह्मा साथ में बेठा है, ब्रह्मा से विष्णु बनना सेकेंड का काम है विष्णु से ब्रह्मा बनने में पाँच हजार वर्स लगते है बुद्धी में बुद्धी से लगता है बाप तो बरोबर ठीक है बाबा कहते बुद्धी से लगता है बाप तो बरोबर ठीक है भल तरिमूर्ती बनाते हैं ब्रह्मा विश्नु संकर परंतु यहा कोई नहीं समझते अभी तुम समझते हो तुम कितने पदमा पदम भाग्य साली बच्चे हो देउताओं के पाओं में पदम दिखाते हैं न पदम पती नाम भी बाला है पदम पती बनते भी गरीब साधरनी है करोड पती तो कोई आते ही नहीं पांच साथ लाख वाले को साधरन कहेंगे इस समय बीस चालिस हजार तो कुछ है नहीं पदम पती कोई है सो भी एक जन्म के लिए करके थोड़ा ग्यान लेंगे समझ कर स्वाहा तो नहीं करेंगे न सभी कुछ स्वाहा करने वाले थे जो पहले आए फट से सभी का पैसा काम में लग गया गरीबो कातो लग ही जाता है साहुकार को कहा जाता है अभी सर्विस करो इस वर ये सर्विस करनी है तो सेंटर खोलो मेहनत भी करो देविये गुण भी धारन करो बाब भी गरीब निवाज कहलाते हैं भारत इस समय सभी से गरीब है भारत की ही सभी से जास्ती आदम सुमारी है बाबा कहते भारत की ही सभी से जास्ती आदम खुमारी है क्योंकि सुरू में आये हैं न जो गोल्डन एज में थे वही आईरन एज में आये हैं एकदम गरीब बन पड़े हैं खर्चा करते करते सभी खत्म कर दिया है बाप समझाते हैं अभी तुम फिर से देवता बन रहे हो निराकार गोड तो एक ही है बली हरी एक की है दूसरे को समझाने में तुम कितनी मेहनत करते हो कितने चित्र बनाते हो आगे चल कर अच्छी रीती समझते जाएंगे ड्रामा की टिक टिक तो चलती रहती है इस ड्रामा की टिक टिक को तुम जानते हो सारी दुनिया की एक्ट हू बहू accurate, कल्प कल्प repeat होती रहती है Second by Second चलती रहती है बाप यह सभी बाते उससे बाबा कहते बाप यह सभी बाते समझाते फिर भी कहते हैं मनमना बहू बाप को याद करो कोई पानी वा आख से पार हो जाते हैं उस से पारिदा क्या है? इस से कोई आयू थोरे ही बड़ी हो जाती है अच्छा मीठे मीठे सिकिल्दे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम सब रुहनी बच्चों की रुहनी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते धार्णा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले पहली पैंट सच्चा ब्राह्मन बनना है अंदर में कोई खोट नहीं रखनी है स्वदर्शन चक्रधारी बन संक द्वनी करनी है दंदा करते भी यह कोर्स उठाना है दूसरी पैंट बाबा कहते बाप समान रहम दिल बन अंदो की लाठी बनना है मात पिता को फालो करने का उच पुरुशार्थ करना है अपने पाउं पर खड़े होना है किसी को भी आधार नहीं बनाना है वर्दान दिया बाबा ने वर्दान में बाबा कहते सदा हजूर को हाजिर समझ साथ का अनुभव करने वाले कंबाइन रूपधारी भाव सदा हजूर को हाजिर समझ साथ का अनुभव करने वाले कंबाइन रूपधारी भाव डिटेल में बाबा समझाते बच्चे जब भी इसने से बाप को याद करते हैं तो समीब और साथ का अनुभव करते हैं दिल से बाबा कहा और दिलाराम हाजिर इसलिए कहते हैं हजूर हाजिर है हाजिरा हजूर है इसनेह की विधी से हर इस्थान पर हर एक के पास हजूर हाजिर हो जाते हैं अनुभवी ही इस अनुभव को जानते हैं गाया हुआ है करन करावन हार तो करन हार और करन करावन हार कमबाइंड हो गया ऐसे कमबाइंड रूपधरी सदा साथ का अनुभव करते हैं स्लोगन में बाबा कहते मन को सदा रुहनी मोज में रखना यही जीवन जीने की कला है तो ये थे बाबा के महावाक के अच्छा ओम शांती